अगर आप Mumbai आएँ तो एक बार ठेले वालों का वड़ा पाव, जिसे हम बटाटा वड़ा भी कहते हैं, वो ज़रूर खाएं, क्योंकि ये सच में खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। सो हेलो फूडीज़, मैं Saba Firoz Shaikh and welcome to Saba's kitchen. इस वीडियो में आज हम बनाएंगे Maharashtra के मशहूर वड़ा पाव की रेसिपी। ना केवल वड़ा पाव बल्कि वड़ा पाव के साथ चटनी जो सर्व होती है हरे मसाले वाली और सूखी लाल चटनी, वो भी मैंने बनाई है इस वीडियो में। हो सकता है ये वीडियो आपको देखने में बड़ा लगे, लेकिन वड़ा पाव की रेसिपी बहुत ही झटपट बन जाती है। तो इस वीडियो को आप स्किप किए बिना एंड तक देखें और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास ही में दिए हुए बेल आइकन पर भी क्लिक करें, जिससे कि आपको मेरे आने वाले हर नए वीडियोस की जानकारी नोटिफिकेशन द्वारा मिलती रहेंगी। तो वड़े बनाने के लिए सबसे पहले हम बेसन का घोल तैयार करेंगे, ठीक वैसे ही जैसे हम भजिए बनाने के लिए बेसन का बैटर बनाते हैं। तो ये मैंने मिक्सिंग बाउल में एक कप बेसन लिया है और बेसन में मैं ऐड कर रही हूँ आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटे चम्मच से थोड़ी सी कम हल्दी डालकर सभी चीज़ों को खूब अच्छे से इस तरह से मिला लें। और फिर बेसन में थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए स्मूथ सा बैटर यानी कि घोल तैयार कर लें। अच्छा, इसमें मैंने बेकिंग सोडा, खाने वाला मीठा सोडा जिसे हम कहते हैं, वो नहीं डाला मैंने। अगर बेकिंग सोडा हम डालते भी हैं तो हमारा बेसन फ्लफी बनेगा, लेकिन सोडा डालने की मेरे हिसाब से कोई ज़रूरत नहीं। पर आप चाहें तो एक बड़ी चुटकी सोडा डालकर इस तरह का बेसन का घोल बना लें। ये देखिए मेरी इस बैटर की कंसिस्टेंसी, जो कि ना तो ज़्यादा पतली और ना ही गाढ़ी है। तो वड़ा के लिए आप बिल्कुल इसी तरह की कंसिस्टेंसी वाला बैटर बनाकर रख दें इसे साइड में रेस्ट होने के लिए कम से कम 30 मिनट यानी कि आधे घंटे के लिए। अब जब तक ये रेस्ट हो रहा है तब तक के हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ अब मैं हरे मसाले की चटनी बना रही हूँ। मिक्सर जार में ये मैंने एक मुट्ठी भरकर हरा धनिया अच्छे से वॉश करके डाल दिया। इसी के साथ डालें पाँच छः हरी मिर्चें। जितने स्पाइसी चटनी आप चाहते हो अपने टेस्ट के मुताबिक हरी मिर्चें डाल दें। और फिर डालें दो मोटी लहसुन की कलियाँ, नमक स्वाद के अनुसार और थोड़ा सा पानी। पानी ऐड करने से आपका आसानी से स्मूथ सा पेस्ट बनेगा, इसलिए दो से तीन बड़े चम्मच जितना पानी डालकर मिक्सर जार की लीड लगाएं और फिर हरे मसाले की चटनी को महीन पीसकर तैयार कर लें। इस चटनी को हम सर्व करेंगे पाव पर लगाकर गर्मा गर्म वड़े के साथ। वड़े के साथ मुझे इसी तरह की ग्रीन चटनी पसंद है। आप जिस तरीके से भी ग्रीन चटनी बनाते हो उसी तरह से हरे मसाले की चटनी बना करके साइड में रख दें। और फिर बना लें सूखी लाल चटनी। तो सूखी लाल चटनी के लिए धीमी आंच पर पैन में मैं रोस्ट कर रही हूँ एक कप कच्ची मूंगफली। आप इस चटनी को बनाने के लिए रोस्ट की हुई तैयार मूंगफली जो मिलती है वो भी ले सकते हैं, लेकिन मैं कच्ची मूंगफली को रोस्ट कर रही हूँ धीमी आंच पर पाँच से सात मिनट के लिए ऐसे ब्राउन होने तक। ये देखिए हमारी मूंगफली जैसे इस तरह से ब्राउन हो जाती है तो हम इसे निकाल करके रख देंगे किसी बर्तन में। लेकिन मूंगफली हमारी जैसी ठंडी हो जाएगी तो चटनी बनाने से पहले हम मूंगफली को छील लेंगे और फिर ही चटनी बनाने में इसे इस्तेमाल करेंगे।
अब उसी पैन में ही आधा कप लहसुन की कलियाँ ड्राई रोस्ट करें। लहसुन को मैं छिलके समेत ही रोस्ट कर रही हूँ, जो कि रोस्ट होने पर लहसुन के छिलके भी क्रिस्पी हो जाएंगे। पर आप लहसुन को छील कर भी ड्राई रोस्ट करना चाहें तो बेशक लहसुन को छील कर भी ड्राई रोस्ट कर सकते हैं ऐसे ब्राउन होने तक। ये देखिए करीब पाँच सात मिनट का ही समय लगा और मेरे लहसुन इस तरह से ब्राउन हो गए। तो इसे भी किसी बर्तन में पलट कर साइड में रख दें और फिर ड्राई रोस्ट करें सूखी कश्मीरी लाल मिर्चें। ये मैंने चार सूखी कश्मीरी लाल मिर्चें ली हैं और इसमें से मैंने बीजे भी निकाल लिए। जब इस चटनी को हम पीसेंगे तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी हम डालेंगे, लेकिन ऐसे रोस्ट की हुई कश्मीरी लाल मिर्च का बहुत ही औसम फ्लेवर आता है इस चटनी में, इसलिए सूखी कश्मीरी लाल मिर्च को कुरकुरी होने तक ही ड्राई रोस्ट करें। ज़्यादा नहीं, बस दो तीन मिनट के लिए ही ड्राई रोस्ट करें और फिर इसे भी दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर दें। और ये मैं एक cup desiccated coconut dry roast कर रही हूँ धीमी आंच पर केवल दो मिनट के लिए। डेसिकेटेड कोकोनट आपको रेडीमेड मार्केट में इजीली मिल जाएगा, या फिर आप सूखे नारियल को बारीक कद्दूकस करके भी ड्राई रोस्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए दो मिनट में ही नारियल ऐसे ब्राउन होते ही फ्लेम को बंद करके इसे भी ट्रांसफ़र कर ले किसी दूसरे बर्तन में। तो अब मिक्सर जार में रोस्ट की हुई चारों ही चीज़ें डाल दें, मूंगफली, लहसुन, नारियल और कश्मीरी लाल मिर्चें। अब मिक्सर जार का ढक्कन अच्छे से लगाकर इसे पीस लें। और इसे पीसते समय आप एक बात का खास ध्यान रखें कि ये पेस्ट वाली चटनी तो है नहीं, यह है सूखी पाउडर वाली चटनी, मतलब कि ड्राई चटनी। पेस्ट तो आसानी से पिस जाता है, लेकिन सूखी पाउडर वाली चटनी पीसने पर हमारे मिक्सर ग्राइंडर पर लोड पड़ता है, इसलिए मिक्सर को कुछ ही सेकंड्स चलाने के बाद जार की लीड को बीच बीच में ओपन करके सारे इंग्रेडिएंट्स को ऐसे चम्मच से ऊपर नीचे करते रहें। अब यहाँ जैसे कि आप देखिए हमारी इस चटनी में लाल रंग तो आया नहीं, तो हमारी इस चटनी में रेड कलर लाने के लिए हम ऐड करेंगे वन एंड हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसी के साथ ही डाल दें नमक स्वाद अनुसार। जितना आप नमक खाते हो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर जार की लीड लगा दें और फिर चटनी को बारीक पीस लें। करीब तीन चार मिनट पीसने पर मेरी सूखी लाल चटनी बनकर हो गई तैयार। और अब फाइनली इसका कलर भी आप देखिए कितना बढ़िया आया है, जो लग रही है ना बिल्कुल मार्केट जैसी वड़ा पाव वाली चटनी। तो यह हमने सूखी लाल चटनी बना ली, इसे भी साइड में रख दें और फिर बना लें मसाले वाले आलू। तो मसाला आलू बनाने के लिए हमें बनाना है पेस्ट, और पेस्ट बनाने के लिए हम लेंगे आठ दस लहसुन की कलियां छिली हुई। इसी के साथ दो इंच अदरक को छीलकर ऐसे टुकड़ों में काट कर डालें। और ये मैंने चार हरी मिर्चें ले ली। हरी मिर्चें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें, जितना स्पाइसी आप खाने में पसंद करते हो, कम या ज़्यादा। मैं इसे कूट कर पेस्ट बना रही हूँ, तो मिर्ची को इस तरह से मैंने तोड़कर डाल दिया। आप चाहें तो इस पेस्ट को छोटे वाले मिक्सर जार में बना लें, जैसे भी आपको आसान लगे उस तरीके से पेस्ट आप ऐसे बनाकर रख लें। तो ये हमने अदरक लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया। अब वड़े के लिए हमें चाहिए आलू। ये देखिए मैंने वड़े के लिए पहले से आलू को उबाल कर छील कर आलू को मैश करके रखा है इस तरह से। और मैंने लिया है 500 ग्राम आलू, जिसमें हमारे आठ से दस वड़े आराम से बन जाएंगे। तो यहाँ पर आप अपने खाने के हिसाब से आलू की क्वांटिटी एडजस्ट कर सकते हैं, कम या ज़्यादा।
मसाला आलू बनाने के लिए कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच तेल गरम कर लें और तेल के गर्म होते ही डालें एक छोटा चम्मच राई और फिर डालें बारह से पंद्रह दाने अक्खा धनिया के। इसी के साथ डालें आधा छोटा चम्मच हींग। हींग डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा होता है, इसलिए हींग ज़रूर ऐड करें। और ये मैं ऐड कर रही हूँ दस बारह करी पत्ता और फिर डाल दें अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का तैयार किया हुआ पेस्ट। इन सभी चीज़ों को एक मिनट के लिए धीमी आंच पर चम्मच से चलाते हुए फ्राई करें। अब मैं आपको बता दूं, पेस्ट डालने पर तेल चटकने लगता है, इसलिए आप कढ़ाई से थोड़ी सी दूरी बनाकर इस मसाले को फ्राई करें। और फिर एक मिनट मसाला फ्राई करते ही डाल दें आधा छोटे चम्मच हल्दी पाउडर। इसे भी चम्मच से चलाते हुए आधे मिनट के लिए फ्राई कर लें। इसे फ्राई करने पर हल्दी का कच्चापन जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो मसाला मेरा फ्राई हो गया। अब मैं ऐड कर रही हूँ आलू। ये देखिए आलू आप देख सकते हैं मैंने बढ़िया से मैश करके डाले, जिससे कि वड़े हमारे अंदर से बहुत ही सॉफ्ट होंगे और हर एक बाइट में मसाला अच्छे से मिक्स होने पर स्वाद भी होगा बहुत ही लाजवाब। तो आलू को आप अच्छे से मैश करके ही डालें और मसाले के साथ खूब अच्छे से मिला लें। अब आलू मिलाने के बाद टेक्सचर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का हो जाएगा और इस मसाले की खुशबू भी इतनी बेहतरीन आती है ना कि सच में vada pav जल्दी से खाने के लिए मन ललचा जाए। तो अब आलू और मसाले को खूब अच्छे से मिलाते ही मैं ऐड कर रही हूँ नमक स्वाद अनुसार और थोड़ा सा बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया डालकर आलू में खूब अच्छे से मिला लें और फिर इसे धीमी आंच पर दो मिनट के लिए पका लें। मसाले वाले आलू को दो मिनट पकाने के बाद गैस को कर दे बंद। तो यह हमारा वड़े के लिए मसाला आलू बनकर तैयार है। लेकिन वड़े बनाने से पहले इस मसाले वाले आलू को ठंडा हो जाने दें और फिर आलू मसाला ठंडा होते ही तीन बड़े चम्मच करीब पोषण लेकर एक हाथ से ऐसे बॉल्स बनाकर प्लेट में रखते जाएं। वड़े में ऐसे गोल शेप में ही बना रही हूँ, आप चाहें तो आलू के बॉल्स बनाने के बाद थोड़ा सा इसे चपटा करके भी बटाटा वड़ा बना सकते हैं। ये देखिए मैंने इस तरह के सारे बॉल्स बनाकर प्लेट में रख लिए। अब इसे हम फ्राई करने के प्रोसेस की ओर चलते हैं। अब वड़े फ्राई करने के लिए कढ़ाई में फ्राई करने भर जितना तेल गर्म करने रख दें और तेल के गर्म होते ही बेसन के घोल में ये देखिए इस तरह से आलू मसाला वाला बॉल जो हमने तैयार किया है एक एक करके डिप करें। मैं हाथ से ही बेसन को ऐसे वड़े पर कोट कर रही हूँ और वड़े को बेसन में डिप करके जब आप इसे निकालें तो बॉल के किनारे पर अपनी उंगलियों से बेसन ऐसे साफ करते हुए निकालें और फिर इस बेसन से कोट किए हुए वड़े को गर्म तेल में डाल दें। आप चाहें तो वड़े को ऐसे चम्मच की सहायता से भी बेसन से कोट करके कढ़ाई में डाल सकते हैं, लेकिन बेसन का घोल पूरे वड़े पर अच्छे से लपेट जाना चाहिए, इस बात का आप खास ध्यान रखें। वड़े को आप मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करें सुनहरा होने तक, या फिर आप वड़ा अगर थोड़ा सा क्रिस्पी चाहते हो तो थोड़ा सा बटाटे वड़े को ऐसे सुर्ख होने तक ही फ्राई करें। ये देखिए जैसे मैंने फ्राई किया है, क्योंकि बटाटा वड़ा मुझे ऐसे ही ब्राउन और क्रिस्पी खाना पसंद है, लेकिन आप चाहें तो आपके वड़े जैसे ही ऐसे हल्के से गोल्डन ब्राउन हो जाएं तो आप इसे एब्जॉर्बिंग पेपर पर निकाल कर रखते जाएं। After all choice is yours, इसे आप जैसे फ्राई करना चाहें वैसे फ्राई करें।
अच्छा, वड़ा पाव के साथ कुछ लोगों को हरी मिर्चें तली हुई खाना पसंद होती है, कुछ लोगों को नहीं, बल्कि तली हुई हरी मिर्चें बड़े के साथ मुझे भी पसंद है। तो वड़े तलने के बाद मैंने गैस को बंद कर दिया है और गैस बंद करने के बाद भी हमारा तेल तो अब तक गर्म है ही। तो ये मैं 10-12 हरी मिर्चों को चीरा लगा करके फ्राई कर रही हूँ। चीरा लगाए बिना अगर आपने हरी मिर्चें तली तो हरी मिर्चें बुरी तरीके से फटने लगती हैं और तेल की छींटें भी उड़ने लगती हैं। तो ध्यान रखें हरी मिर्चों को फ्राई करने से पहले चीरा लगाना इस पर ना भूलें। ये लीजिए, हरी मिर्चें फ्राई हो गई। चलिए इसे भी हम निकाल लेते हैं तेल में से और फिर इसे रख देते हैं इस प्लेट में। जब आप इसे प्लेट में निकालें तो इस पर नमक डालकर मिला लें। नमक से होगा ये कि मिर्ची में तीखापन जो होता है, मतलब कि मिर्ची खाते समय जो झाड़ लगती है ना, वो ख़त्म हो जाएंगी। अच्छा, नमक के साथ आप चाहें तो चाट मसाला भी डालकर मिला सकते हैं चटपटे से फ्लेवर के लिए। तो ऑलमोस्ट यहाँ पर हमारी सारी चीज़ें बनकर तैयार है और जितनी भी चीज़ें हमने तैयार की हैं उसे आप एक साथ ले लें। देखिए वड़े जो हैं गर्मा गर्म खाने में ही अच्छे लगते हैं। अगर आप इसे गर्मा गर्म पाव में सर्व करते हैं तो स्वाद मानो 4 गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अभी फ़िलहाल मैंने 3 वड़े ही बनाए हैं मेरे अपने खाने के लिए। पाव तो हमें मार्केट में किसी भी जनरल स्टोर पर रेडीमेड बना बनाया मिल जाता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं पाव के 3 किनारों को मैं इस तरह से ओपन कर रही हूँ। आप चाहें तो नाइफ से ठेले वाले जैसे पाव को कट करते हैं ना, वैसे भी कट कर सकते हैं। अब पाव के एक साइड पर हरे मसाले की चटनी ऐसे चम्मच से लगा दें और हरी चटनी लगाने के बाद उसी पर सूखी लाल चटनी को पाव पर ऐसे हाथों से डाल दें। इस सूखी लाल चटनी को बनाकर आप महीने भर तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। और सूखी लाल चटनी न केवल आप vada pav के साथ बल्कि इस चटनी को आप पराठा, दाल चावल, पूरी भाजी के साथ भी खा सकते हैं। अब चटनी लगाने के बाद वड़ा को ऐसे पाव के अंदर सेंटर में रखें और फिर इसे गर्मा गर्म ही खा लें। तो देखा आपने बटाटा वड़ा बनाना है कितना आसान। हाँ, वड़ा पाव के साथ हरी मिर्चें कोई मांगे तो हरी मिर्च को भी ऐसे आप वड़े पर रख कर दे दें। तो बटाटा वड़ा ठंडा होने से पहले मैं इसे खा लेती हूँ, लेकिन आप जाने से पहले मेरे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करो और पास ही में दिए हुए बेल आइकन पर भी क्लिक करें, जिससे कि आपको मेरे आने वाले हर नए वीडियोस की जानकारी नोटिफिकेशन द्वारा मिलती रहेंगी। Thank you so much for watching my video. मिलते हैं अगले वीडियो पर एक ऐसी ही गर्मा गर्म चटपटी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।